आप सबको जय मसीह की। आइए हम प्रार्थना करें। मेरे मुंह के बोल और हमारे हृदयों का सोच तेरे सामने ग्रहण योग्य हो। हे यहोवा परमेश्वर, हमारी चट्टान, हमारा उद्धार करने वाले। आमीन। आज प्रभु यीशु के जन्म दिवस के पश्चात पहला रविवार है और आज का जो विषय है वो है पारिवारिक जीवन। पारिवारिक जीवन। और आज जिस सुसमाचार के हिस्से पे हम विचार करेंगे वो है लूका रचित सुसमाचार, उसका दो बाब और उसकी इकतालीस से बावन आयत तक। जब अक्सर हम लोग सुसमाचार पढ़ते हैं या बाइबल पढ़ते हैं और उसमें विशेषकर सुसमाचार पढ़ते हैं तो हमारे मन में कई बार ये ख्याल आता है कि यीशु मसीह का जो बचपन था वो कैसा रहा होगा, यीशु मसीह बचपन में कैसा होगा, वो मरियम और यूसुफ ने उसका पालन पोषण कैसे किया होगा, और यीशु मसीह का जब वो पाँच साल के होंगे, जब वो आठ साल के होंगे, तो उनका जो बचपन था वो कैसा रहा होगा। बाइबल हमें यीशु मसीह के बचपन के बारे में बहुत कुछ नहीं बताती है, क्योंकि जो सुसमाचार जो लिखे गए थे या जो लिखे गए हैं वो यीशु मसीह की जो सेविकाई है उसके ऊपर उनका ज़्यादा ध्यान केंद्रित है, बल्कि उसकी बजाय उसके बचपन पे या उसकी एक तरह से हम कहें पूरे जीवन की जीवनी लिखने पर। बेशक हम लोग कई बार जब अच्छा सोचते हैं, हम लोग विचार करते हैं कि यीशु मसीह का जो बचपन था वो कैसा रहा होगा, तो समय के साथ साथ कई लोगों ने उसके बचपन के, के बारे में कहानियाँ बनानी शुरू कर दी और ये कहानियाँ जो थी वो ऐतिहासिक तथ्यों के बिना आधार के थी और वो पौराणिक कथाओं की तरह थी जो जो यीशु मसीह के जीवन के बाद, उसके स्वर्गारोहण के बाद, उसको उसके बाद ज़्यादातर वो कहानियाँ लिखी गई थी। तो उसमें कई चीज़ें जो बहुत मशहूर हैं और अभी हमने जो यीशु का जो एक सीरियल भी आ रहा था वो भी हमने देखा, उसमें हमने देखा कि वो किस तरह से जब यीशु मसीह छोटे ही थे तो उन्होंने अपने एक दोस्त को बीमारी से चंगा किया, उसने एक मरे हुए को जिलाया, उसने एक चिड़िया बनाई क्ले से और उसमें जान फूंक दी। तो इस तरह की, की बहुत सी कहानियाँ हम लोग यीशु मसीह के बारे में हमारे सामने आती हैं या हम लोग उसको आज के समय में मिलती हैं। हम ये बेशक कह सकते हैं कि ये कहानियाँ सच नहीं हैं और इसमें से जो बहुत से जो कहानियाँ थी वो हम नए नियम में भी नहीं पाते हैं और ये जो लिखी गई थी कहाँ से इनको लिखा गया, किसने लिखा, इसके बारे में जो इसके सामग्री थी या ये लोगों को कहाँ से मिली वो भी उसके बारे में भी हम नहीं जानते और उनमें से कई कहानियाँ जो हैं वो फर्जी साबित हुई। अगर हम गॉस्पेल जो थॉमस के द्वारा लिखा गया था और उसमें ये स्टोरी, कुछ स्टोरियाँ जो कहानियाँ हैं उसमें हम देखते हैं, लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि जो वो सुसमाचार था जो थॉमस के द्वारा या थोमा के द्वारा लिखा गया था वो खुद उन्होंने लिखा था या नहीं, क्योंकि ये जो थॉमस का, थोमा का जो सुसमाचार था वो 140 एडी तक नहीं लिखा गया था या उसका कोई प्रमाण नहीं है, और ये शायद उसके बाद लिखा गया था। तो जो इसमें कहानियाँ, जो थॉमस था वो भी उस समय तक मर चुका था, तो हम नहीं कह सकते कि ये कहानियाँ सच्ची हैं या ये कहानियाँ जो हमें अगर थोमा के सुसमाचार में भी देखते हैं जो हमें मिलती हैं उनका कोई प्रमाण है। जो एक यीशु मसीह के बारे में जो, और ये भी एक हमारे सामने तथ्य है जो हमें यूहन्ना के सुसमाचार में मिलता है कि यीशु मसीह ने जब वो काना के विवाह में जब वो उसका पहला आश्चर्यक्रम किया था, जब उसने दाख, पानी से दाखरस को बनाया था, तो उसमें हम यूहन्ना के सुसमाचार में पढ़ते हैं कि वो उसका पहला आश्चर्यक्रम था। तो आज जो हमारे सामने बाइबल का पैसेज है जो लूका दो बाब और इकतालीस से एक, एक, बावन तक, उसमें हमें एक जो एकमात्र जो यीशु मसीह के छोटे होने बचपन के बारे में या कहें उसके छोटे होने के समय में जो हमें मिलती है वो इस, इसी सेक्शन में हमें मिलती है जहाँ पे यूसुफ और मरियम यीशु मसीह को आराधना ले लेके गए। तो ज़्यादातर हम ये कह सकते हैं जो यीशु मसीह का बचपन था वो एक हमारे लिए एक मिस्ट्री है, हमारे लिए एक छुपी हुई बात है, क्योंकि हम सिर्फ उसके बचपन के बारे में, उसके आठ दिन का जब हुआ था उसके बारे में, और उसके चालीस दिनों के बाद के बारे में, और अब उसके बारह साल का जब वो था उसके बारे में ही हमें सुसमाचार या बाइबल में हमें उसे वर्णन मिलता है। और उसके बाद तीस की आयु से उसने अपनी मिनिस्ट्री शुरू कर दी थी। तो जब हम आज के सुसमाचार, आज के पैसेज को देखते हैं तो हम देखते हैं कि यीशु मसीह एक युवा या एक, एक लड़के के रूप में वो मंदिर में अपने माता-पिता के द्वारा लाया गया, जो हमें इकतालीस और पैंतालीसवीं आयत तक हम जो पढ़ते हैं उसमें हम पहली चीज़ देखेंगे कि किस प्रकार से यीशु मसीह मंदिर में आया और वो अपने माँ-बाप से बिछड़ गया। तो इकतालीसवीं आयत से लिखा है, उसके माता-पिता प्रतिवर्ष फसह के पर्व में यरूशलेम जाया करते थे। जब यीशु बारह वर्ष का हुआ तो वह पर्व की रीति के अनुसार यरूशलेम को गए। जब वह उन दिनों को पूरा करके लौटने लगे तो बालक यीशु यरूशलेम में रह गया और यह उसके माता-पिता नहीं जानते थे। वह ये समझकर कि वह अन्य यात्रियों के साथ होगा, एक दिन का पड़ाव पर निकल गए और उसे अपने कुटुंबियों और जान पहचान वालों में ढूँढने लगे, पर जब नहीं मिला तो ढूंढते ढूंढते यरूशलेम की ओर फिर लौट गए।
तो सबसे पहली चीज़ हम देखते हैं कि यीशु मसीह फसह का पर्व मनाने के लिए अपने माता-पिता के साथ यरूशलेम में गया। तो जब हम देखते हैं कि जो यहूदियों के तीन बड़े पर्व होते हैं, जिसको पहला एक है फसह का पर्व, फिर दूसरा है पेंतिकोस्त का पर्व, और तीसरा जो पर्व है उसको झोपड़ियों का पर्व या फीस्ट ऑफ टेबरनेकल भी कहते हैं, जो वो लोग मनाते हैं। तो ज़्यादातर जो जो यहूदी जो मेल होते थे, जो व्यक्ति आदमी होते थे, वो यरूशलेम को वो जाया करते थे साल में तीन दफ़ा इन तीनों पर्वों को बनाने के लिए। और कुछ बहुत से लोग थे जो सिर्फ एक ही पर्व के लिए जाते थे, जो फसह का पर्व था, क्योंकि वो उनके लिए सबसे बड़ा पर्व था और वो उसको मनाने जाते थे। औरतें उसमें, उन औरतों की ज़रूरत नहीं होती थी उन पर्वों में जाने के लिए, लेकिन जो फसह का पर्व था उसमें ज़्यादातर पूरी जो फैमिली के रूप में लोग जाया करते थे, क्योंकि वो एक उनके लिए एक इम्पोर्टेंट पर्व था उस साल का, और वो पूरी फैमिली के साथ वहाँ जाकर उसको मनाते थे। तो हम जब बयालीसवीं आयत में पढ़ते हैं कि जब वहाँ लिखा है, जब यीशु बारह वर्ष का हुआ तो वह पर्व की रीति के अनुसार यरूशलेम को गए। तो ये जो जो यहूदी कस्टम में ये देखा जाता था, जो बारह साल की उम्र होती थी वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट उम्र होती थी, ख़ासतौर पर लड़कों के लिए, क्योंकि उस उम्र में वो उस, उस उनके मुताबिक बार मित्सवा की तैयारी करते थे, जिसका मतलब ये होता था कि वो बचपन से एक वयस्क या एक वयस्क के की तरफ वो अपने कदम को वयस्क व्यक्ति के की तरफ अपने कदम को बढ़ाते थे। और इस उम्र से वो जो मैच्योरिटी थी उनको ये था कि वो उनको मैच्योरिटी आना शुरू हो जाती थी वो। तो फिर हम तैंतालीसवीं और चौवालीसवीं आयत में पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है, जब उन दिनों को पूरा करके वह लौटने लगे तो बालक यीशु यरूशलेम में रह गया और यह उसके माता-पिता नहीं जानते थे। वे ये समझकर कि वह अन्य यात्रियों के साथ होगा, एक दिन का पड़ाव पर निकल गए और उसे अपने कुटुंबियों और जान पहचान वालों में ढूँढने लगे। तो जब पर्व का समय जब पूरा हुआ और जो उसके माता-पिता थे वो वापस की जाने लगे, तो उन्होंने ये नहीं, वो ये नहीं जानते थे कि यरूश, जो यीशु है वो यरूशलेम में ही रह गया, और इस बात को अनजाने में वो बाकी लोगों के साथ वो लोग निकल गए अपने घर को लौटने के लिए। तो उस समय ये होता था कि जो ग्रुप्स के ग्रुप्स लोग एक साथ मिलकर ऐसे जाया करते थे और वैसे ही वो लौटा करते थे। तो उसमें वो आपसी रिश्तेदार भी होते थे, पड़ोसी होते थे, या पूरे गांव के लोग एक ही साथ उस पर्व को मनाने के लिए निकलते होंगे। तो वो लोग सब जब लौटने लगे तो वो यरूश, जो यीशु थे वो यरूशलेम में ही रह गए और, और वो जो माता-पिता थे वो सब निकल गए।
तो जब वो आगे निकल गए और एक दिन का लगभग उन्होंने सफ़र भी तय कर लिया और उसके बाद उनको मालूम पड़ा कि यीशु मसीह रह गया। तो हम सोच सकते हैं कि अगर हमारे में से किसी का बच्चा ऐसे हमारे आँखों के सामने से एक एक दिन भी ना, एक मिनट के लिए या एक घंटे के लिए भी ना वो हट जाए तो हम लोग परेशान हो जाते हैं और हम उसे एकदम ढूंढना शुरू करते हैं। तो वही हाल यीशु और उसकी, यीशु मसीह के माता पिता की हुई होगी और उन्होंने जब देखा कि यीशु मिसिंग है तो वो उसको ढूँढने लगे और वो जब नहीं मिला तो वो परेशान हो गए और वो अपने बाकी रिश्तेदारों में, बाकी वो जो उनके साथ लोग थे उनमें उन्होंने ढूंढा होगा और वो जब नहीं मिले तो हम ये कह सकते हैं कि वो एकदम से परेशान हो गए होंगे, घबरा गए होंगे। और जब वो नहीं मिला और उसके बाद उन्होंने ये जान लिया कि यीशु उनके साथ नहीं है तो वो वापस आने के लिए वहाँ से चल पड़े। तो जब ये वो जब मैंने जैसे पहले बताया कि लगभग एक दिन का वो सफ़र तय कर चुके थे और हो सकता है कि करीब बीस मील वो लोग चले गए हों और जब वो नहीं मिला यीशु तो वो वहाँ से वापस आए और उस समय यीशु मसीह बारह साल का था और यीशु मसीह इतना छोटा भी नहीं था कि वो बच्चों के साथ रहे और इतना वयस्क भी नहीं हुआ था या इतना बड़ा भी नहीं हुआ था कि वयस्कों के बीच में वो रहे। तो जो मैं मरियम और जोसेफ थे वो उन्होंने सोचा कि यीशु मसीह शायद पीछे रह गया और जब वो पीछे लौटते होंगे तो और भी जो ग्रुप्स आ रहे होंगे हो सकता है उसमें भी उन्होंने देखना शुरू करा हो और वो ढूंढ उसको ढूंढना चाहते होंगे। तो हम देखते हैं कि जब वो यहाँ पे जो मरियम और यूसुफ उसको ढूंढ रहे थे तो उन्होंने, हम ये विश्वास कर सकते हैं कि उसको उसको ढूँढने के लिए उन्होंने कुछ भी, कोई भी कसर नहीं छोड़ी होगी, क्योंकि जब किसी का बच्चा खोता है तो लाजमी बात है कि माता पिता परेशान हो जाते हैं और उसी तरह से वो लोग भी परेशान हो गए और जब उन्होंने उसे नहीं देखा तो उन्होंने ये निर्णय लिया कि वो वापस यरूशलेम को जाएँगे और वहाँ जाके उन्होंने ढूँढने का निर्णय लिया। फिर हम दूसरी चीज़ जो देखते हैं कि वो वहाँ पे मंदिर में जब पहुँचे तो जो छियालीस और पचास आयत तक हम देखेंगे तो वहाँ लिखा है, और तीन दिन के बाद उन्होंने उसे मंदिर में उपदेश, उपदेशकों के बीच में बैठे, उनकी सुनते और उनसे प्रश्न करते हुए पाया। जितने उसकी सुन रहे थे वह सब उसकी समझ पर और उसके उत्तरों से चकित थे। तब वह उसे देखकर चकित हुए और उसका, उसकी माता ने उससे कहा, हे पुत्र, तूने हमें इससे ऐसा व्यवहार क्यों किया? देख, तेरे माता, तेरे पिता और मैं तुझे ढूंढते थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यीशु मसीह के माता पिता जब वो वहाँ से वापस लौटे और यहाँ लूका हमें बताता है कि तीन दिन के बाद उन्हें वो मंदिर में उपदेश करता हुआ मिला। तो हम तीन दिन से ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक दिन वो लोग निकल गए थे, एक दिन का सफ़र वो तय कर चुके थे, तो एक दिन वहाँ चला गया, फिर एक दिन उनको वापस आने में लगा होगा और एक दिन शायद उन्होंने यीशु मसीह को यरूशलेम में ढूंढा होगा, इसलिए तीन दिन के बाद वो वहाँ पे उनको मंदिर में मिला।
तो जब वो तीन दिन का जो सफ़र था वो करके लौटे और उन्होंने यहाँ पे यीशु मसीह को देखा कि वो उपदेशकों के बीच में बैठा है और वहाँ पे वो उनकी सुनता है और उनसे वो प्रश्न कर रहा है। तो उस समय ये आम चीज़ थी कि जो छात्र होते थे, जो स्टूडेंट्स होते थे, वो नीचे बैठते थे फर्श पे और शिक्षक भी वहाँ बैठते थे और वो वहाँ पे बैठकर उनसे शिक्षा ग्रहण करते थे, उनसे पढ़ते थे और ये उनका एक सामान्य तरीका था कि वो संवाद करते थे, प्रश्न उत्तर होता था कि जो टीचर होते थे वो भी क्वेश्चंस पूछते थे या आंसर देते थे, जो स्टूडेंट्स होते थे वो भी अपने सवालों को पूछते थे और उनका, उनसे आंसर बताते थे। तो ये सवाल जवाब का तरीका था एक। तो जब वो वहाँ पहुँचे और उन्होंने देखा कि यीशु मसीह वहाँ पे बैठा है और वहाँ पे वो सवाल पूछ रहा है और प्रश्न पूछ रहा है, तो वो आश्चर्यचकित हुए। ना केवल वो आश्चर्यचकित हुए बल्कि वो उसके उत्तर से जितने लोग वहाँ पे बैठे थे वो सब आश्चर्यचकित हुए और वो सब उसकी समझ और उसके उत्तरों पर चकित होते थे। तो वहाँ पे जितने लोग थे वो इस बात से चकित हो रहे थे कि यीशु मसीह किस प्रकार से उनके, उनसे वो प्रश्न कर रहा है या उनको उत्तर दे रहा है। और अड़तालीसवें आयत में हम देखते हैं कि जो उसके माता पिता थे वो भी चकित हो गए कि वो किस प्रकार से वो उत्तर दे रहा है। तो जो यीशु के जो माता पिता थे वो उसको देख, जब वहाँ देखा तो उनको पहले तो एक, उनको एक राहत की सांस आई होगी कि चलो हमारा बेटा मिल गया। और उसके बाद उन्होंने देखा कि वो किस प्रकार से वहाँ बैठकर उनके, उनसे वो सवाल जवाब कर रहा है, उनको उत्तर दे रहा है और वो उससे चकित हुए। तो जो मरियम थी, जब उसने उसको देखा और एकदम से अड़तालीसवें आयत में हम देखते हैं कि वो पूछती है, तब वे देखकर चकित हुए और उसकी माता ने उससे कहा, हे पुत्र, तू ने हमें, हमसे ऐसा कैस, ऐसा व्यवहार किया, क्यों ऐसा व्यवहार किया? तो वो एकदम से उसको वहाँ पे एक पुत्र कह के बुलाती है। तो यहाँ पे जो पुत्र क्या जो प्रयोग किया गया है इंग्लिश में सन, तो अगर वो ग्रीक वर्ड था उसके लिए टेक्नॉन, जिसका मतलब होता है कि जब एक पेरेंट या माता पिता अपने जो उसका बच्चा होता है उसको जिस पुत्र कह के जब पुकारते हैं तो उनमें उसमें एक उसका स्नेह का उनके अंदर जो स्वभाव है वो वहाँ पे उजागर होता है। और वो जो उनके इतने दिन, तीन दिन से वो उसको ढूंढ रहे थे और तीन दिन से वो मिला नहीं, वो जो उनकी परेशानी थी वो एकदम से ख़त्म हो गई। और एक माँ का रूप में उसने, मरियम ने उससे एकदम से पूछा कि पुत्र, पुत्र तूने हमसे क्यों ऐसा व्यवहार किया? तो वो एकदम से पहले तो उसने स्नेह दिखाया पुत्र कह के, और उसके बाद उसको शायद वो थोड़ा गुस्सा भी होगी कि उसने ऐसा क्यों किया। उसने उससे पूछना चाहा क्योंकि वो परेशान थे, तीन दिन तक वो उसको ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गए थे। तो इस वजह से पूछती है कि तूने हमारे साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया।
तो जब यीशु मसीह का हम जवाब देखते हैं कि उसने उससे कहा, तुम मुझे क्यों ढूंढते हो? क्या नहीं जानते थे कि मुझे अपने पिता के भवन होना अवश्य है? तो यहाँ पे यीशु मसीह का जो जवाब हम देखते हैं, साथ ही साथ वो उनको ये बात उनके मन में दिला, याद दिलाता है कि तुम तो मेरे बारे में सब कुछ जानते हो, मेरे जन्म के बारे में सारी भविष्यवाणियाँ हुई थी, स्वर्गदूत तुम्हारे पास आए थे और उन्होंने तुम्हें सारी बातें बताई थी और ये भी बताया था कि मैं परमेश्वर का पुत्र कहलाऊंगा। तो वो तुम मेरे बारे में सब जानते थे, तो क्यों परेशान हुए? एक तरह से वही कह रहे हैं, या मुझे क्यों ढूंढते हो कि मैं, क्या मेरे कोई ज़रूरी नहीं था कि मैं अपने पिता के घर में हूँ, यानी कि परमेश्वर के घर में। तो यहाँ से हमें दो चीज़ें पता लगती हैं। पहली चीज़ तो ये है कि 12 साल की उम्र में भी यीशु मसीह ये जानते थे कि वो परमेश्वर के पुत्र हैं और उनके पास ये समझ थी। और दूसरी चीज़ वो देख, वो चीज़ हम यहाँ देखते हैं कि वो अपने जो माता-पिता हैं मरियम और यूसुफ, उनको ये सिग्नल दे रहा है कि अब उसका उनसे दूर होने का समय आ गया है। तो वो कोई ऐसी दूरी नहीं थी कि जो एक हम कहें गलत काम था कि पुत्र अपने माता-पिता को इस तरह से छोड़ रहा है, बल्कि वो ये था कि यीशु मसीह जिस योजना से इस धरती पर आया था कि उसका वो समय आने वाला है कि अब वो जो दुनियावी चीज़, चीज़ें हैं, दुनियावी रिश्ते हैं, उनसे वो दूर हो और जो उस, जो उसका असली रिश्ता है, जो वो परमेश्वर का पुत्र के रूप में उसको जो काम करने के लिए आया है, उसकी वो शुरुआत कर सके। तो यहाँ पे जब वो हम दोनों चीज़ों को देखते हैं, अड़तालीसवीं आयत में कि वो सैंतालीस और अड़तालीस और उनचास आयत में, तो वहाँ वो लिखते हैं, मरियम कहती है, देख तेरे पिता और मैं कुड़ते हुए तुझे ढूंढते। तो यहाँ तेरा पिता, और वहाँ पे यीशु मसीह जवाब देता है कि क्या तुम नहीं जानते कि मुझे अपने पिता के भवन में होना आवश्यक है। तो जो मरियम थी वो दुनियावी पिता के बारे में बात करती है, लेकिन यीशु मसीह उसको बताता है कि मेरा असली पिता कौन है, या उस बात को जाहिर कर रहा है कि परमेश्वर मेरा असली पिता और मैं उसके भवन में मेरा होना ज़रूरी है। तो जब वो यीशु मसीह मंदिर में थे तो वहाँ पे 12 साल की उम्र में ही हम देखते हैं कि वो इन चीज़ों को समझते थे और साथ ही साथ वो अपने माता-पिता को भी इस बात के लिए वो तैयार कर रहे हैं कि मैं, मेरे को अपने पिता के घर में होना आवश्यक है, यानी जिस पिता ने मुझे भेजा है और जिस योजना से भेजा है उसको पूरा करने के लिए मेरा, उसको पूरा करना ज़रूरी है। फिर हम पचासवीं आयत में देखते हैं, परंतु जो बातें उसने कही उन्होंने उसे नहीं समझा। तो यीशु मसीह ने उन्हें साफ-साफ बोला। फिर और जैसा मैंने पहले कहा कि मरियम और यूसुफ दोनों को स्वर्गदूतों ने दर्शन दिए और उसके बारे में जो भविष्यवाणी थी वो उनको बताई और उनको बताया कि कैसे यीशु मसीह का जन्म होगा। और फिर जब यीशु मसीह का जन्म हुआ तो स्वर्ग में तारा दिखाई दिया, तारे के स्वर्गदूत दिखाई दिए और वो तारे को देखकर जो गडरिये थे स्वर्गदूतों की बात सुनकर वो वहाँ पे पहुँचे और उसके बाद वो तीन मजूसी उसके लिए आए। ये सारी बातें उनके सामने हुई, लेकिन फिर भी वो उस बात को नहीं समझ पाए कि यीशु मसीह उनसे क्या कह रहा था।
फिर हम तीसरी चीज़ देखते हैं जो इक्यावन से बावन आयत में है, वो यीशु मसीह के बढ़ने के बारे में हम देखते हैं कि वो किस तरह से बढ़ा। तो इक्यानवी आयत, इक्यावनवीं आयत में हम देखते हैं कि वहाँ लिखा है, तब वह उनके साथ गया और नासरत में आया और उनके वश में रहा और उसकी माता ने ये बा, सब बातें अपने मन में रखी। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि वो यीशु मसीह नासरत उनको वापस चला गया उन लोगों के साथ और वो फिर उनके साथ रहा, उनके अधीन रहा, लिखा है उनके वश में रहा और और वो साथ ही साथ जो नासरत में जाके उनके साथ रहा और उसकी जो माता थी मरियम थी, वो ये सब बातें अपने मन में रखी। तो फिर जो हम पहले भी पढ़ते हैं कि जब गडरिये भी आए थे तो भी हम वहाँ भी देखते हैं तो मरियम के बारे में वहाँ भी लिखा है, परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन मन में रखकर सोचती रही। और यहाँ पे भी हम देखते हैं वो लिखा है, माता वह सब बातें अपने मन में रखी। तो जो सारी बातें मरियम के सामने हुई, जो जो चीज़ देख रही थी, जो जो उसने अपने अनुभव किए, वो सब अपने मन में वो रखकर और ये देखती रही। और यीशु मसीह जो था वो उनके अधीन रहकर यरूशलेम में रहा। फिर इक्यावनवीं आयत में देखते हैं, और यीशु बुद्धि डील डॉल में और परमेश्वर और मनुष्य के अनुग्रह में बढ़ता गया। तो यहाँ दोनों चीज़ें हैं कि एक तो वो अपने माता पिता के अधीन रहा और साथ ही साथ वो बुद्धि डील डॉल और परमेश्वर और मनुष्य के अनुग्रह में बढ़ता गया। तो यहाँ पे हम चार चीज़ें देखते हैं। पहली चीज़ है मानसिक रूप से कि यीशु मसीह मानसिक रूप से बढ़ा, यानी कि ज्ञान में वो बढ़ता गया, ज्ञान में बढ़ा। और हम ये जान, हम सोच सकते हैं या हम ये बात को हम समझ सकते हैं कि यीशु मसीह ने जो स्क्रिप्चर था उस समय का, जो उस समय की जो शास्त्र थे वो पढ़े, पवित्र शास्त्र पढ़ा, जो ओल्ड टेस्टमेंट जो उस समय था वो पढ़ा और उसके ज्ञान में वो बढ़ता गया। उसने सारा ज्ञान उसने अपने अंदर समा लिया। फिर तीसरी चीज, दूसरी चीज़ हम देखते हैं फिजिकली डील डॉल में, तो वो ना केवल वो फिजिकली बड़ा, फिजिकली बड़ा हुआ, बल्कि वो उसके और स्ट्रॉन्गर और वो अपने दिमागी रूप से भी वो और ज़्यादा बड़ा मैच्योर होता कर चला गया। फिर तीसरी चीज़ हम देखते हैं स्पिरिचुअली, आगे हम पढ़ते हैं मनुष्य और परमेश्वर और मनुष्य के अनुग्रह में बढ़ता गया, यानी कि स्पिरिचुअली भी बढ़ा, परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ा, परमेश्वर की अगुवाई में बढ़ा, परमेश्वर की आज्ञाकारिता में बढ़ा, और साथ ही साथ उसके उसके जो उसकी योजना थी उसके लिए उसने अपने आप को तैयार किया और फिर मनु, मनुष्यों के अनुग्रह में बढ़ता गया। तो हम ये भी देखते हैं कि यीशु मसीह कोई अकेला नहीं रहा या कोई आइसोलेशन में नहीं रहा या लोगों से दूर नहीं रहा इतने समय में, वो लोगों के बीच में रहा। लोगों के लोगों, हम गॉस्पेल में जब पढ़ते हैं, जब वो यीशु मसीह के लोग बहुत प्यार करते थे, लोग उसको बहुत फॉलो करते थे, तो ये नहीं कि यीशु मसीह लोगों से दूर रहा, लोगों के साथ नहीं रहा। तो ये सारी चीज़ें हम इस बात से हम देखते हैं कि किस प्रकार से यीशु मसीह अपने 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 आप को जब वो बड़ा हुआ तो हमें उसका ज्ञान मिलता है। तो आज जब हम इस सुसमाचार में देखते हैं कि किस प्रकार से यीशु मसीह ने अपने माता पिता की आज्ञाकारिता में होकर अपने आ, अपने जो जीव शुरुआती जीवन था वो बिताया, जो उसका बचपन से लेकर तीस साल तक की उम्र जो थी उसने अपने माता पिता के वो आज्ञाकारी रहा, माता पिता के प्रति वो वफादार रहा और माता पिता ने भी उसको एक हम कह सकते हैं एक आदर्श बच्चे के रूप में बड़ा किया, उसका देखभाल की, उसका ख्याल रखा। हम नहीं जानते कि यूसुफ कितने साल तक जीवित रहे, यीशु मसीह के कितने, जब वो कितने साल के थे यूसुफ की डेथ हुई, लेकिन जितना भी साल वो रहे हम सोच सकते हैं कि उन्होंने एक आदर्श पिता के रूप में उसको, उसके, उसका, उसको बड़ा किया, जिस प्रकार से एक आदर्श पिता होता है। और जो एक पारिवारिक चीज़ें जो होती हैं उसमें उसने उस यीशु मसीह को बढ़ाया, या यीशु मसीह ने वो परि, परि, परिवार में रहकर पारिवारिक बातों को, पारिवारिक चीज़ों को अपने जीवन उसी तरह से जिया जैसे एक आम इंसान जीता है, या जिस प्रकार से एक जो एक मन, एक लड़का होता है अपने माता-पिता के साथ, अपने परिवार के साथ रहकर अपने जीवन में आगे बढ़ता है, क्योंकि वो पूरे इंसानी रूप में आया, इंसान, हम, हम इंसानों के तरह वो पहचाना गया, इंसानों के रूप के का स्वरूप धारण किया और वो एक पूरे इंसान की जो जीवन होता है उसको उसने जिया। तो यीशु मसीह के हम इस चीज़ को हम देखते हैं। और जब हम एक परिवार की बात करते हैं तो एक परिवार के रूप में जो यूसुफ, मरियम और यीशु मसीह थे, एक हमारे लिए एग्जाम्पल सेट करते हैं कि किस तरह का के बच्चों को होना चाहिए आज्ञाकारी अपने माता-पिता का, या किस प्रकार से माता-पिता को परमेश्वर की बा-, बातचीत, संस्कार में या परमेश्वर के वचन में उनको बढ़ाना चाहिए। तो आज जब हम ये पारिवारिक जीवन की बात करते हैं तो ये सबसे श्रेष्ठ उदाहरण है एक परिवार का हमारे को, जो जिसके बारे में हम सोच सकते हैं या जिसके बारे में हम बात कर सकते हैं। तो हम लोग अगर अपने परिवार में इस तरह से एक हों और एक इस, इस, इस प्रकार से हमारा परिवार हो तो हमारे जीवन में बहुत सी जो कठिनाइयाँ हैं वो ख़त्म हो सकती हैं, बहुत परमेश्वर की हमें आशीष मिल सकती है। और जब हम इस, अब इस साल के अंत में हैं और एक नए साल का हम इंतज़ार कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक एग्जाम्पल है कि हम किस प्रकार से हम अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। जब हम ऐसे बढ़ते हैं तो हम परमेश्वर के अनुग्रह में भी बढ़ेंगे, परमेश्वर के ज्ञान में भी बढ़ेंगे और हमारा जो परिवार है वो एक आदर्श परिवार के रूप में हम कहलाएंगे। आइए हम प्रार्थना करें। हे सर्वशक्तिमान दयालु परमेश्वर, धन्यवाद करता हूँ आज के वचन के लिए, धन्यवाद करता हूँ आपके अनुग्रह के लिए, सारी आशीषों के लिए, और परमेश्वर ये समय देने के लिए कि परमेश्वर हम इस समय आपकी उपस्थिति में होकर आपके वचन के साथ अपने समय को बिताएं। तो मैं हम सबके लिए धन्यवाद करता हूँ और अप-, प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर के अपना अनुग्रह हम सब पे कीजिए, खास तौर पर हमारे परिवारों पे आपकी अगुवाई हो परमेश्वर, ताकि हमारे परिवार आपके डर और भय में होकर, आपके ज्ञान में होकर, एक होकर परमेश्वर अपने जीवन में आगे बढ़े और जैसा आप चाहते हैं परमेश्वर वैसे ही हमारा जीवन हो सके। तो एक बार फिर से हम सबको आपके हाथों में सौंपता हूँ और ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।